जहिन साथियो स्वागा थे आप सभी का अबनी यूट्यूब चैनल फिर नॉलेच 1998 पर दोस्तो आप से लिए फिर से इसको सकबरी है दोस्तो महूँ वाले का जो नौटिफिकेशन है आर्मी रेली का वो जारी कर दिया गया है जहां दोस्तो आपने सही सुना आपके लिए फि अर्मी रेकृर्मेंट्रेली फॉम-3s-021-3s-021 तक दोस्तो इसको आप अपनी मोगाल पर ही देख सकते हो इसकी जो ओफिसरली वेपसाइड पर जो आप अभी स्कीन पर देख रहा है इसकी ओफिसरली वेबसाइड है दोस्तो इसकी अप मैं पूरी जान का रही आपютсяD 595 यह इसका जो ग्राउंड का वेन्यू भी दे दिये गया है दोस्तों देवास में मंद्यप्रदेश के देवास में है खुस बाहू ठाकर स्टेडियम पर यह आप इसकीन पर देख रहा है और जो आपकी रेली डेट चलेगी 20 मार्च से 31 मार्च की बीच तक आपकी रेली डेट चलने वाली है स्टेडियम आपको दिय दिये गया है भुष बाहू ठाकर स्टेडियम देवास मत्यप्रदेश यह आपका स्ट 시डियम दिया गया है दूस्तों इसमें एक इंपरेपिंड चीज आपको बता दो कि इसमें कौन कौन से डिस्टिक भाग लेने वाले हैं दोस्त लिया गया है दोस्तों जो आपका स्टेडियम मैंने आपको बताए था खुसबाहु ठाकर स्टेडियम देवास मद्यप्रदेश पर है और जो आपके रेली पर से चलेगी 30 मार्च से 20 मार्च तक आपकी चलने वाली है दोस्तों इसके रेजिटेशन डेट रहेगी वो आपकी रहेगी 6 मार्च से 15 मार्च तक इसके रेजिटेशन डेट चलने वाली है ठीक है दोस्तों तो और जो आपका एड्मिट कार्ड है वो भरती के पास दिस दिन पहले ही आपका जारी कर दिया जाएगा अब दोस्तों इसमें बात कर लेता हूं कौन-कौन से पोश्ट के लिए आपके लिए विकेंसी निकली हुई है तो दोस्तों सबसे पहले इसमें आपकी जनरल सुल्जाज जनरे ड्यूटी के लिए तो इसमें आपकी जो एज रहे रहने वाला पचास केजी रहने वाला है और आपका चैस्ट रहेगा 77 प्लस 5 इंप्रेशन रहेगा सभी ओल ठीक है अब इसमें सेकंड है दोस्तों सोल्जाज जनरल ड्यूटी सेड्यूल ट्राइब केंडिडेट के लिए है न इसमें वही क्राइटरिय रखा गया है बस इसमें हाइट थोड़ी से छोड़ दी गई इसमें जो हाइट रहेगी 162 cm रहेगी और आपका जो वेट रहेग एक अक्टुमबर निस संत्यान नविस से एक अपरेज 23 की विच काउंट की जाएगी और आपकी हाइट रहेगी 162 cm और आपका वेट रहेगा 50 की जी अब सोल्जल सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट की बात करें दोस्तों इसमें आपका जो एग रहेगा साड़े साड़े सा 23 से एर्थक रहेगा और आपकी एज काउंट की जाएगी उनिस संत्यान नविस दो जार तीन तक और जो आपका जो है हाइट रहने वाला 117 cm और वेट रहेगा पचास है पचास की जी ठीक है दोस्तों अब टेकनिकल की बात करें सोल्जर टेकनिकल इसकी एक्जामिनर की बा करें दो यह अभी एट पहूंट के लिए आप की जो हम डेड़ बर्त रहेगी 17 से तेजसे अर्थक रहेगी आपकी एज काउंट की जाएंगी उनिस संत्यान अप्स दोजार बीच के आपकी एज काउंट की जाएगी जो हाइट रहेगी तो बिच छूट दिया रहा है और सेकंड परती आई ये सोलियर ट्रेड मैन के टैंथ पास से दोस्तो इसमें भी आपका एच सैम रहेगा वेट भी और हाइट भी सैम रहेगा ठीक है दोस्तो और जो आपको एट बेस पर ये आपका सेना में होंगे तो आपको दोस्तो हाइट वेट और चेस्ट में आपको यहाँ पर छूट दी जाएगी जैसे एक सर्मिस्वें भी है और वो अपलाई करना चाहते है ये देखिए इसमें यहाँ पर इनको छूट दिये गया है ठीक है दोस्तो अब मैं आपको बता दूँ अब ग्राउंड फिजिकल के बारे में आपका जो ग्राउंड रहेगा दोस्तो 1601.6 km रहने वाला है यदि दोस्तो आप 5 मिनिट 30 सेकंड में पार कर ले तो आपको फर्स्ट ग्रूप में रखा जाएगा और सार डंक दिये जाएगे ठीक है दोस्तो और जो आपको पूल अप रहता है जैकि आप 10 भी मारते हो आड़ नो भी मारते हो उसके हिसाब से आपक कर ले तो आपको जो रहे का ज्यादा प्रॉब्लम नहीं जाएगा आपको 100-100 मार्क्स मिलने वाले है ठीक है दोस्तो अब मैं आपको बात कर लेता हूँ टापुमेंट की में आपको बता आये था कि आपके सब डाकुमेंट सोने चाहzahlए ठीक है है अधार काड पैन काड़ फहाचान रहने चाहे है आय जाती प्रमाना पत्र ये दोनों पहुत ही रहना अनिवार है आपके ठाने से जो बनता है करिक्टर सार्टिफिकर वह भी रहना बहुत ज़रूरी है और यह田 यह अपके पास उनमेरीड है बनाने के लिए ऊ reaches और है तो आप भो मैंने आपको दे दिया है तो यही तो स्की इसके फूरी पीडियाप चीए तो आपको पास तुला लेटिया था कि आपको धीया आपके रिए जाता है प्लिष्ट चाहिए तो दोस्तों यदि आपके पास नमर पहला आपके पीता या फादर होंगे तो उसका जो रिलेशन सार्टिपिके बनता यदि बू होगा तो आप उसको प्लीज लेकर जाएगा और नमर दूसरा जो रहेगा एंसी जिए आपके पास एंसी का सी सार्टिपिकेट है तो 2016 मिलने वाली है और नमर तीसरा है कि याप कोसि दरять से उसके लिए आप को छोट मिलता है ठीक दोस ये तीन हो कर दिये आपके पास संदस्क हर्यागा तो हैकि को आप यसको ले जाना ना भूलिएगा यहां कि कि इसमें आपको छोट बहुत ज्यादा मिलती एनश को को तो त तयारी करती है आसा करते हूँगे। आप इस भरती में सब भी सिलेक्ट हो जाए hail. ठीक है दोस्तो मैं जल्दी पेपर भी लेका आओ गो ईसके औरिजिनली पेपर जो है अभी पिछले बार जो भरती में हुई थे उसके पेपर के जिकजाब हुआ था उसके पेपर में आपके जल्दी लेकर आने वाला हूँ और आपकी तयारिया भी इसे चैनल पर करवाँगो ठीके दूस्तों